लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था J K flip flop. J K flip flop हमारी एस आर फ्लिप फ्लॉप की प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा था कि एस आर में हम वन वन वैल्यू डालते थे तो हमारा सेम आउटपुट आ रहा था क्यू एंड क्यू बार में, जो कि अलाउ नहीं है, ठीक है। तो जे के फ्लिप फ्लॉप में हम वो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर रहे थे, लेकिन उस जे के फ्लिप फ्लॉप में जब हम वन वन वैल्यू डाल रहे थे तो हमारे पास एक प्रॉब्लम आई थी रेस अराउंड कंडीशन। तो रेस अराउंड कंडीशन मैंने बताया था कि हमारी क्लॉक पल्स कंप्लीट नहीं होती, उससे पहले हमारा इनपुट क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है, जिससे हमारा आउटपुट चेंज होता रहता है। ज़ीरो से वन, मतलब डेल्टा टी टाइम में हमारा आउटपुट क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है, ठीक है। तो इस वजह से ये प्रॉब्लम क्रिएट हो रही थी। क्यों हो रही थी ये प्रॉब्लम क्रिएट? कि हमारा प्रोपगेशन डिले कम था हमारी क्लॉक पल्स के टाइम से, इस वजह से जैसे ही कोई आउटपुट आता था वो एज ए इनपुट चला जाता था और उससे हमारी एक वैल्यू क्या हो जा रही थी, कभी एक क्लॉक पल्स में ही बहुत टाइम चेंज हो रही थी। उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, master slave flip flop use करते हैं, ठीक है। तो मास्टर फ्लिप फ्लिप फ्लॉप के अंदर क्या होता है, हम टू फ्लिप फ्लॉप्स यूज़ करते हैं। कह सकते हैं हम दो जे के फ्लिप फ्लॉप यूज़ करते हैं, या हम कह सकते हैं हम एक जे के फ्लिप फ्लॉप यूज़ करते हैं, एक S R flip flop use करते हैं, दोनों ही यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो इसका लॉजिक डायग्राम देखो क्या होगा हमारा जे के फ्लिप फ्लॉप का, sorry master slave flip flop का, कि ये जो हमारा फर्स्ट है flip flop that is our master flip flop and जो हमारा ये सेकंड है that is our slave flip flop, ठीक है। तो मास्टर फ्लिप फ्लॉप में देखो वैसे ही जैसे हमने जे के फ्लिप फ्लॉप बनाया था वही हमें बनाना है, फीडबैक देना है, वैसे ही हमें जैसे हमने एस आर फ्लिप फ्लॉप को बनाया था वही बनाना है और फीडबैक देना है। देखो यहाँ से हमारी, यहाँ कहीं से भी कनेक्ट कर सकते हो, यहाँ से हमारी क्यू की वैल्यू यहाँ गई और यहाँ से हमारी क्यू बार की वैल्यू यहाँ पे गई। तो इस तरह से हमने क्या किया, दो फ्लिप फ्लॉप्स को कनेक्ट कर दिया। अब क्या होगा, जब मास्टर फ्लिप फ्लॉप कोई आउटपुट प्रोड्यूस करेगा तब वो हमारे स्लेव, that means जो हमारा सेकंड फ्लिप फ्लॉप है उसके अंदर एज ए इनपुट इंसर्ट करेगा, ठीक है। जब यहाँ से कुछ आउटपुट हो मिलेगा तब यहाँ पे इनपुट होगा, लेकिन एक टाइम पे एक ही फ्लिप फ्लॉप चलेगा। अगर मास्टर फ्लिप फ्लॉप हमारा वर्किंग स्टेट में है तो स्लेव हमारा डिसेबल रहेगा, और अगर हमारा स्लेव इनेबल है तो मास्टर हमारा डिसेबल रहेगा। तो ये कंडीशन है इसके अंदर कि एक टाइम पे एक ही फ्लिप फ्लॉप चलेगा। अब ये फ्लिप फ्लॉप चलेगा कब, देखो यहाँ पे हमने क्लॉक दी है, जब हमारी क्लॉक वन होगी तो हमारा मास्टर फ्लिप फ्लॉप वर्किंग करेगा, और जब हमारी क्लॉक पर ज़ीरो होगी तो हमारा स्लेव चलेगा। अब हम कहते हैं कि हमेशा क्लॉक हमारी वन ही रहनी चाहिए, तो उसके लिए भी हमने क्या किया, यहाँ पे बीच में इन्वर्ट लगाया क्योंकि क्लॉक को हमें वन ही रखना है।
लेकिन फॉर डिसाइडिंग कि कब हमारा मास्टर फ्लिप फ्लॉप चलेगा और कौन कब हमारा स्लेव फ्लिप फ्लॉप चलेगा, हमने यहाँ पे क्लॉक को अप्लाई किया है कि क्लॉक वन होगी, जब क्लॉक में वन वैल्यू आएगी तो ये वाला डायरेक्ट यहाँ से वन आएगा तो यहाँ पे ज़ीरो चला जाए, ठीक है, तो ये वाला चलेगा। जब यहाँ पे ज़ीरो आएगी तो ये वाला ज़ीरो जाएगा, यहाँ पे वैल्यू तो ये डिसेबल हो जाएगा और यहाँ से ज़ीरो का वन हो जाएगा तो ये इनेबल हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारी कंडीशन है इसके अंदर कि मास्टर स्लेव फ्लिप फ्लॉप के अंदर वन टाइम पे वन फ्लिप फ्लॉप वर्क करेगा। तो इस वजह से हमारी जो वो रेस अराउंड कंडीशन है वो क्या हो जाती है, रिमूव हो जाती है, क्योंकि हमारा जो फीडबैक है वो चला भी जाता है तो भी वो यहाँ पे वर्किंग नहीं करेगा जब तक कि हमारी क्लॉक की वैल्यू चेंज नहीं होगी। अगर क्लॉक वन पे है तो ये वाला चलता रहेगा और यहाँ आके स्टॉप हो जाएगा, और अगर क्लॉक ज़ीरो पे है तो ये चलता रहेगा और ये यहाँ पे स्टॉप हो जाएगा। अब हम देखते हैं वैल्यू कैसे डालते हैं इसके अंदर। हम आ, क्योंकि हमारी जे के की वैल्यू वन हो रही थी तभी हमारा रेस अराउंड कंडीशन आ रही थी, तो इसलिए पहले हम उसी की वैल्यू लेके देखते हैं कि कैसे हमारी वैल्यूज आती हैं। देखो अब मान लो मैंने जे और के में वन वन वैल्यू डाली, ठीक है, जे में वन वैल्यू डाली, के में वन वैल्यू डाली और क्लॉक की वैल्यू क्या कर दी, वन कर दी, ठीक है। तो क्लॉक की वैल्यू वन की। अब मैं फर्स्ट, अब जब मेरी जे के अंदर वन वैल्यू डाली और के के अंदर वन वैल्यू डाली, मैं फर्स्ट कंडीशन ले रही हूँ कि जब मैंने क्यू में क्या वैल्यू डाली, ज़ीरो वैल्यू डाली, तो यहाँ से फीडबैक होके मेरा क्यू में ज़ीरो चला जाएगा और क्यू बार में क्या चला जाएगा, वन चला जाएगा, ठीक है। जे में वन वैल्यू है, क्यू में वन वैल्यू है, के में वन वैल्यू है, यहाँ से मेरी क्लॉक में भी वन वैल्यू है, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे तीनों इनपुट क्या हो गए, वन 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 हो गए। यहाँ पे मेरे तीनों इनपुट क्या हो गए, वन वन और क्यू में ज़ीरो। तो अगर तीनों इनपुट वन है तो मेरा आउटपुट क्या आएगा, ज़ीरो आएगा, और अगर मेरा एक भी इनपुट ज़ीरो है तो आउटपुट क्या आएगा, वन आएगा, ठीक है। तो यहाँ से मेरे पास इस वाले गेट से क्या वैल्यू आ गई, इसकी ज़ीरो वैल्यू आ गई और इसकी वन वैल्यू आ गई, ठीक है। तो मान लो मेरी यहाँ पे ज़ीरो वैल्यू आई है और यहाँ पे मेरी वन वैल्यू आई है, तो अब मुझे यहाँ से फीडबैक चाहिए, ठीक है, कुछ ना कुछ फीडबैक मुझे मिलना चाहिए यहाँ पे, तभी मैं इस वैल्यू को फाइंड आउट करूँगी। तो हमने यहाँ पे मान लिया कि हमने यहाँ पे पहले y की वैल्यू को क्या ले लिया, ज़ीरो ले लिया, ये as it is same value रख सकते हो, ठीक है, और यहाँ पे इसको वन ले लिया। तो अगर मेरी यहाँ पे y की वैल्यू ज़ीरो है तो y बार की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी, ठीक है। तो <clears throat> या फिर अज्यूम कर रहे, अभी जो हम अज्यूम कर रहे हैं, हम ये फाइंड आउट कर सकते हैं कि अगर y की वैल्यू वन डाली और y बार की वैल्यू ज़ीरो डाली तो क्या होगा, ठीक है। दोनों ही कंडीशन देखेंगे। तो पहले देखो, अगर मैं y की वैल्यू वन डालती हूँ और y बार की वैल्यू ज़ीरो डालती हूँ, तो यहाँ पे अगर मेरा वन वन है तो यहाँ पे मेरी y बार की वैल्यू ऑटोमेटिकली ज़ीरो ही हो जाएगी, और यहाँ पे अगर मेरा ज़ीरो ज़ीरो है तो यहाँ पे मेरे y की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी, ठीक है। तो अब मुझे यहाँ से क्या मिल गया, Y की वैल्यू वन मिल गई और वाई बार की वैल्यू ज़ीरो मिल गई। तो अब ये यहीं पर रुक जाएगा। देखो अभी मेरी क्लॉक पल्स क्या है, हाई है। हाई का मतलब मेरी अभी वन वैल्यू है, तो इसका मतलब ये कौन सी कंडीशन में, इस कंडीशन। तो इस टाइम पीरियड तक ये क्लॉक पल्स तक मेरा आउटपुट क्या रहेगा, यहाँ पे यही रहेगा, ठीक है। आउटपुट मुझे तब मिलेगा जब मैं यहाँ पहुँचूँगी, ठीक है। अभी मैं यहाँ पे नहीं पहुँच सकती क्योंकि ये मेरा डिसेबल है, तो यहाँ से मुझे कोई भी आउटपुट अभी नहीं मिलेगा। अभी हम क्या कहेंगे कि हमें यहाँ से कोई भी आउटपुट नहीं मिला। जब मेरी ये क्लॉक पल्स नीचे जाएगी, फॉल होएगी, ठीक है, हमें तो चाहिए ना पूरी एक क्लॉक पल्स चले तब हमें आउटपुट मिले। तो अभी तो ये मेरा पॉजिटिव है तो ये यहाँ पे स्टेबल हो गया, ठीक है। अब ये जब ज़ीरो जाएगी, जब ये क्लॉक पल्स मेरी ज़ीरो होगी तो क्या होगा, जैसे ही ज़ीरो हुआ ये वाला डिसेबल हो जाएगा और ये वाला फ्लिप फ्लॉप इनेबल हो जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ से आ गया और यहाँ से इसने ज़ीरो वैल्यू को वन कर दिया, ठीक है, यहाँ पे वन। अब यहाँ से मुझे वाई में क्या मिल रहा है, वन मिल रहा है, और वाई बार से मुझे क्या मिल रहा है, ज़ीरो मिल रहा है, ठीक है। तो अगर एक दोनों वैल्यू मेरी देखो यहाँ पे, यहाँ से वन गया तो वन वन हुआ तो यहाँ पे ज़ीरो आ गई, और अगर एक भी ज़ीरो वैल्यू है तो यहाँ पे क्या आ गया, वन आ गया। और क्यू में मुझे पहले से ही क्या वैल्यू मिल रही है, ज़ीरो वैल्यू मिल रही है, ठीक है। तो अब देखो अब क्या होगा, यहाँ पे मेरी ज़ीरो वैल्यू हो गई और यहाँ पे मेरी वन वैल्यू हो गई। तो जब मुझे क्यू में ज़ीरो वैल्यू यहाँ पे आई तो मेरी जब ज़ीरो वैल्यू आएगी यहाँ पे एक भी वैल्यू ज़ीरो हुई तो यहाँ पे क्या आ गया, ऑब्वियसली यहाँ पे वन हो गया, और यहाँ पे क्यू बार से वन गया तो यहाँ पे एक भी वैल्यू ज़ीरो होगी तो यहाँ पे क्या हो गया, वन हो गया, ठीक है। तो मेरा क्या हो गया, यहाँ पे क्यू की वैल्यू जो ज़ीरो थी वो मेरी वन बन जाएगी, और जब मेरा यहाँ से वन जाएगा, ये अभी फीडबैक हो क्योंकि ये तो हमने लेट करा था क्यू, अब मेरे पास एक्चुअल वैल्यू आई तो यहाँ से वन वन जाएगा तो यहाँ पे क्यू बार की वैल्यू क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है। तो मेरे पास देखो आउटपुट में क्या आया, जब क्यू ज़ीरो था तो वन और ज़ीरो, इसका मतलब मेरे पास क्या स्टेट आ गई, सेट स्टेट आ गई। और अगर हम देखें वन वन डाला है हमने और क्यू में ज़ीरो लिया है तो हमारे पास क्या वैल्यू आनी चाहिए, वन आनी चाहिए, तो वही आई है। तो यहाँ पे मेरा आउटपुट क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। इसी तरह अगर हम क्यू में वन वैल्यू लें, यहाँ पे वन लेते हैं और यहाँ पे ज़ीरो लेते हैं, ठीक है। तो मेरे पास अब फीडबैक में क्या जा रहा है, क्यू बार में मेरे पास क्या जा रहा है, ज़ीरो जा रहा है, और क्यू में क्या जा रहा है मेरे पास, वन जा रहा है, ठीक है। तो अब अगर हम क्यू में वन क्यू में वन वैल्यू ले रहे हैं, क्यू बार में ज़ीरो ले रहे हैं और क्लॉक पल्स भी वन है मेरी, तो मेरी क्या वैल्यूज़ आएंगी, ठीक है। वही हम वैसे ही वैल्यू डालेंगे, वन वन, यहाँ पे ज़ीरो, यहाँ पे वन, तो यहाँ पे सब कुछ वन वन हो गया, तो यहाँ पे क्या आउटपुट आ जाएगा मेरे पास, ज़ीरो आ जाएगा, और यहाँ पे एक भी वैल्यू ज़ीरो है तो यहाँ पे क्या आउटपुट आ जाएगा, वन आ जाएगा, ठीक है। क्लियर है। तो अब देखो अब <clears throat> फिर से हम फाइंड आउट करेंगे कि यहाँ पे मेरे पास वन वैल्यू है, यहाँ पे मेरे पास ज़ीरो वैल्यू है, यहाँ पे मेरे पास ज़ीरो वैल्यू है और यहाँ पे मेरे पास वन वैल्यू है। अगर मेरे पास y के अंदर मैं ज़ीरो वैल्यू डालूँ, अब मेरे पास देखो ये कंडीशन कब आई होगी, जब मेरी यहाँ पे ज़ीरो वैल्यू रही होगी और यहाँ पे मेरी वन वैल्यू रही होगी या यहाँ पे मेरी वन वैल्यू रही होगी और ज़ीरो। कब आती है जब ये आउटपुट हमारे पास? जब क्योंकि हम हमारे पास क्यू में वन और क्यू बार में ज़ीरो, जब हमारी सेट स्टेट होती है तो हम वही वैल्यू मान लेते हैं कि अब हमने यहाँ से क्या ले लिया, वाई के अंदर वन ले लिया और एक बार वाई बार के अंदर ज़ीरो ले लिया, ठीक है। तो देखो यहाँ पे जब मेरी यहाँ से वन वैल्यू गई तो यहाँ पे ज़ीरो वन का क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है। और जब मेरी यहाँ से वन जाएगी तो वन वन का क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। तो अब मेरे पास क्या वैल्यू आ गई, ज़ीरो वन, ज़ीरो वन वैल्यू आ गई, वाई के अंदर ज़ीरो आ गई और वाई बार के अंदर वन आ गई, ठीक है। तो ज़ीरो वन ज़ीरो वन, अब ये यहाँ पे क्या हो गया, रुक गया। अब हम यहाँ पे मान लो यहाँ तक सॉल्व किया था नेक्स्ट क्लॉक पल्स में, हम अब यहाँ पे हैं, तो ये अभी यहाँ पे रुका ही रहेगा जब तक कि मेरी क्लॉक की वैल्यू क्या ना हो जाए, ज़ीरो ना हो। जैसे ही ज़ीरो होएगी मेरा ये वाला डिसेबल हो जाएगा क्लॉक फ्लिप फ्लॉप और ये वाला इनेबल हो जाएगा। और जब ये इनेबल हो जाएगा तो यहाँ से वाई की वैल्यू मेरे पास क्या जाएगी, ज़ीरो जाएगी, और यहाँ से वाई बार की वैल्यू क्या जाएगी, वन जाएगी। तो देखो अगर हम ज़ीरो और वन लेते हैं, सॉल्व करके भी देखोगे तो भी ज़ीरो और वन लेते हैं तो हमारे पास रीसेट स्टेट ही आती है, ठीक है। तो हमारे पास अभी यहाँ तक जब हम आए थे तो हमारे पास कोई वैल्यू नहीं आएगी, लेकिन जब हमारी क्लॉक पल्स ज़ीरो होगी तो मेरे पास क्या वैल्यू आ गई, रीसेट स्टेट आ गई। तो मेरे पास अब यहाँ पे क्या आ जाएगी, रीसेट। तो देखो एक बार सेट स्टेट आ रही है, एक बार रीसेट स्टेट आ रही है, सेट स्टेट आएगी, रीसेट स्टेट आएगी। तो हमारी जब जे और के की वैल्यू वन रहेगी तो ये क्या होती रहेगी, टॉगल होती रहेगी। ऐसे ये वर्क करेगा। तो ये वन वन का केस मैंने सॉल्व करके दिखा दिया है कैसे वर्क करेगा। अब बाकी के जो केसेस हैं वो आप सबको सॉल्व करके देखने हैं। अगर कोई भी डाउट होगा तो फिर हम एक बार फिर से डिस्कस करेंगे, ठीक है। प्लस आई थिंक अब क्लियर हो गया होगा सबको मास्टर स्लेव का कंसेप्ट कि जब मास्टर चल रहा है तो स्लेव नहीं चलेगा, जब स्लेव चल रहा है तो मास्टर। अब क्यों इसमें कास्केड वो हमारा रेस अराउंड कंडीशन क्यों रुक जाएगा, जैसे मान लो यहाँ पे वन और ज़ीरो आ गया या ज़ीरो वन आया तो अब ये यहीं पे रुक गया, ये वाला, ये वापस से मान लो फीडबैक जा भी रहा है यहाँ पे, तो भी ये तो वर्किंग में है ही नहीं। ये तो वर्किंग में कब होगा, जब हमारी क्लॉक क्या होगी, हाई होगी। तो हमें तो यही चाहिए ना कि हमारी एक क्लॉक तक वैल्यू चेंज ना हो, तो वो हमारी चेंज नहीं हो रही, ठीक है। तो जब हमारी क्लॉक की वैल्यू चेंज होगी, हाई होगी, तब ये वाला एक्टिवेट होगा और ये वाला डिसेबल हो जाएगा। तो ये एक क्लॉक तक हमारी वैल्यू को, जो हमारी रेस अराउंड कंडीशन आई थी, उसको ये क्या कर रहा है, यहाँ पे उस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर रहा है। आई थिंक सबको क्लियर होगा क्लास, करके देखना, सब इनकी वैल्यूज़ निकाल के देखना।